हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप बहुत ही आसान तरीके से गुणनखंड सीखने वाले हो। यदि आपको बिल्कुल भी गुणनखंड नहीं आता है या फिर कोई भी कंफ्यूजन है तो वो सारे डाउट ही क्लियर हो जाएंगे आपके। बस वीडियो को आप ध्यान से पूरा ज़रूर देखिए। देखिए, गुणनखंड निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये देखिए इस तरह का जब क्वेश्चन होता है तो ये जो फर्स्ट टर्म है यानी कि फर्स्ट वाला एक्स के पहले जो ये टर्म दिया हुआ इसको और लास्ट वाले को आपस में सबसे पहले क्या करते हैं, गुणा करते हैं, ताकि हमें इसके लिमिटेशंस पता चल सकें। देखिए छः दूना क्या हो गया, आपस में गुणा करेंगे, यहाँ पे देखिए छः और दो को तो क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। अब देखिए बारह से हमें अधिक नहीं जाना है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका इसको समझिए। ये जो सेवन एक्स दिया हुआ है इसके आगे वाला नंबर ये जो सेवन है इसको हमें ऐसे तोड़ना है, ऐसे दो पार्ट में तोड़ना है जिनका आपस में हम क्या करें, जोड़ने पर, जिन दो नंबर को आपस में जोड़ने पर सेवन आए और जिनका गुणा करने पर क्या है, बारह आए। तो ये दो नंबर में हमें ऐसे ही तोड़ना है सेवन को। तो देखिए कैसे हम तोड़ सकते हैं, चार तीन क्या होता है, चार और प्लस तीन क्या होता है, तो सात होता है। चार तीन कितना हो गया, सात हो गया, और ये बारह क्या हो जाएगा, चार गुणे तीन हो जाएगा, यानी कि चार तिया बारह। यानी कि सेवन एक्स को हमें ऐसे तोड़ना था जिनका आपस में जोड़ने पर क्या आ जाए, सेवन एक्स है यानी कि चार तीन सात, और जिनका गुणा करने पर क्या आ जाए, ये लिमिटेशंस बताता है ये छः दूना बारह जो है। तो इनका जब गुणा करते हैं चार तिया क्या हो जाएगा, तो बारह हो जाएगा। तो हमें समझ में आ गया क्या कि चार एक्स और तीन एक्स तो सात एक्स हो जाएगा, और चार एक्स और तीन एक्स का जब हम आपस में गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, बारह एक्स स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि ये फर्स्ट और लास्ट का जब हम आपस में गुणा करते हैं तो क्या हो जाएगा, बारह एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो चलिए अब इसको समझिए, आगे का स्टेप समझिए। देखिए यहाँ पे हम बराबर का साइन देते हैं, टू एक्स स्क्वायर वैसे ही लिख देना है आपको, प्लस का साइन है तो यहाँ पे देखिए प्लस का साइन लेते हैं। अब चार एक्स और प्लस तीन एक्स क्या हो जाएगा, चार एक्स और प्लस तीन एक्स क्या हो जाएगा, इसको जब तोड़ेंगे तो हो जाएगा, और इन दोनों का जब हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, छः दूना बारह एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब ये जो है छः को हम वैसे ही लिख लेते हैं। अब आगे देखिए इसको क्या करेंगे, इन दोनों को अलग लेना है, इन दोनों को अलग पार्ट में सॉल्व करना है और इन दोनों को अलग पार्ट में सॉल्व करना है। और इसमें से हम पहले लेते हैं कॉमन, तो जो नंबर कॉमन होता है उसको हम ब्रैकेट के पहले लिखते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम इसे छोटे छोटे पार्ट में तोड़ लेते हैं, गुणा के रूप में लिखते हैं। तो दो गुणे ये एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर को हम और क्या लिख सकते हैं, एक्स गुणे एक्स लिख सकते हैं, क्योंकि एक्स गुणे एक्स जब आपस में गुणा होता है तो एक्स स्क्वायर बन जाता है। तो यहाँ पे हम एक्स गुणे एक्स ले लेते हैं, यहाँ पे प्लस का साइन है, प्लस ले लेते हैं, फोर एक्स दिया हुआ है तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, दो गुणे दो यानी कि दो दूना चार और गुणे क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। तो ये चार एक्स आ जाएगा टोटल ये। अब ये क्या तीन एक्स है तो तीन गुणे एक्स और प्लस क्या दिया हुआ है, छः दिया हुआ है। अब इन दोनों को मैंने क्या बोला, इन दोनों को अलग एज ए पार्ट लेना है और इन दोनों को अलग एज ए पार्ट लेना है। अब इसमें से जो कॉमन होगा, इन दोनों में से जो कॉमन होगा हम ब्रैकेट के पहले लिखते हैं। देखिए तो इसमें क्या कॉमन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे दो एक्स और यहाँ पे भी दो एक्स, इन दोनों में क्या दिखाई दे रहा है आपको, कॉमन दिखाई दे रहा है। तो हम क्या करते हैं, उसे बाहर लिख लेते हैं, दो गुणे एक्स समझ में आ रहा होगा आपको। अब बचा क्या, कॉमन लेते हैं तो जो नंबर कॉमन वाले नंबर को छोड़ के जो बचता है उसे हम लिखते हैं। तो x यहाँ पे बचा हुआ x लिख लेते हैं और यहाँ पे प्लस बचा है और यहाँ पे क्या है, दो है। समझ में आ रहा है आपको, x plus दो हो गया, बच गया। अब इन दोनों को देखिए, इन दोनों में हम क्या कॉमन लेंगे, यहाँ पे प्लस का साइन देंगे। अब इन दोनों में जो कॉमन होगा उसे हम लिखते हैं। तो इन दोनों में क्या कॉमन दिखाई दे रहा है आपको, तो तीन दिखाई देगा। तो तीन हम यहाँ पे लिख लेते हैं और तीन जैसे कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, यहाँ पे x बचेगा, क्योंकि तीन में जब x का गुणा करेंगे तो तीन एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या प्लस का साइन है, प्लस ले लेते हैं। अब ये कितनी बार में जाएगा, तो दो बार में जाएगा, तो क्या हो जाएगा x plus दो। आपको समझ में आ रहा होगा अच्छे से। अब देखिए x plus two और x plus two इन दोनों में प्रेजेंट है, तो इन दोनों में से एक x plus two हम क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं। जैसे हम x plus two common ले लेंगे, बचेगा क्या आपका, यहाँ पे देखिए दो और x आपस में गुणा में है तो क्या बचेगा यहाँ पे दो एक्स और यहाँ पे प्लस साइन दिया हुआ है तो प्लस ले लेंगे और तीन, यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले क्या स्टेप था कि फर्स्ट और लास्ट वाले नंबर को आपस में गुणा करना है। तो छः तिया क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा आपको, यहाँ पे छः गुणे तीन अट्ठारह हो जाएगा। अब ये जो ग्यारह एक्स दिया हुआ है इसे हमें क्या करना है, ऐसे दो पार्ट में तोड़ना है जिनका जोड़ने पर क्या है ग्यारह है और जिनका गुणा करने पर क्या है अट्ठारह है। तो ऐसा कौन सा नंबर आप सोच सकते हैं जो जिनको जोड़ने पर क्या है ग्यारह है और गुणा करने पर क्या है अट्ठारह है। तो वो नंबर क्या हो सकता है, आप देखेंगे क्या हो सकता है, तो वो नौ हो सकता है। नौ गुणे जब दो करेंगे तो क्या हो जाएगा, अट्ठारह के बराबर आ जाएगा, है ना। अब जब नौ प्लस दो करेंगे तो नौ दो क्या हो जाएगा, ग्यारह के बराबर आएगा। तो ये हमें समझ में आ गया क्या कि हमें नौ और दो ही लेना है। तो देखिए यहाँ पे देखिए बराबर का साइन देंगे, यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर को वैसे ही लिख देंगे। अब यहाँ पे प्लस का साइन है तो प्लस, अब क्या करेंगे इसे, तो नौ एक्स और प्लस क्या ले लेंगे हम, तो दो एक्स ले लेंगे, फिर प्लस क्या ले लेंगे, तो छः ले लेंगे। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे three x square plus nine x दिया हुआ है। अब हम इन दोनों में कॉमन क्या दिखाई दे रहा है हमें, तो हम यहाँ पे डायरेक्ट कॉमन ले लेते हैं। क्या दिखाई देगा आपको कॉमन, तो यहाँ पे थ्री एक्स कॉमन दिखाई दे रहा है, तो हम यहाँ पे ले लेते हैं। यहाँ पे थ्री एक्स जैसे कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा, यहाँ पे एक्स बचेगा। यहाँ पे प्लस का साइन है तो प्लस ले लेते हैं। इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बचेगा, तीन ही बचेगा, यानी कि x plus तीन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा। थ्री एक्स जैसे कॉमन लेंगे, यहाँ पे प्लस का साइन है प्लस लेते हैं। इन दोनों में आपको क्या कॉमन दिखाई दे रहा है, तो आपको दो कॉमन दिखाई दे रहा है, तो दो ले लेते हैं। तो जैसे ही दो कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, यहाँ पे सिर्फ एक्स बचेगा और दो का जब इसमें कट करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन बच जाएगा।
तो x plus तीन यहाँ पे हो गया। इन दोनों में क्या कॉमन दिखाई दे रहा है आपको, तो x plus तीन यहाँ भी प्रेजेंट है और x plus तीन यहाँ भी प्रेजेंट है, तो इसमें से एक x plus तीन हम क्या करते हैं, फिर से कॉमन ले लेते हैं। तो क्या बचेगा यहाँ पे, थ्री एक्स बचा। जैसे कॉमन लेंगे, जो कॉमन लेते हैं नंबर उसको आगे लिख लेते हैं और कॉमन वाले को बस एक ही बार लिखते हैं और बाकी जो बचता है वो लिखते हैं। तो थ्री एक्स और यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा। तो इस तरीके से ये क्या हो गया, ये हमारा आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह के न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।